ये वाला एक नॉर्मल सीलिंग फ़ैन है और ये वाला B L D C ceiling fan है। पिछले काफ़ी सालों से लोग ये नॉर्मल वाला सीलिंग फ़ैन यूज़ कर रहे थे, लेकिन पिछले कुछ सालों से ये B L D C ceiling fan भी मार्केट में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर होने लगा है। तो आज इस वीडियो में हम इन दोनों फैंस को अच्छे से समझेंगे। बाहर से तो आप इन्हें देख ही रहे हैं, इनको अंदर से खोल के भी मैं आपको दिखाऊंगा। इनके बीच में कितने फीचर्स का डिफरेंस है वो हम समझेंगे, प्राइस डिफरेंस हम समझेंगे और किस किस के क्या क्या फ़ायदे हैं और किस किस के क्या क्या नुकसान है, वो सारी चीज़ें आज इस वीडियो में हम समझेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। बाहर से देखने पर तो ऐसा कोई ज़्यादा फ़र्क इन दोनों फ़ैन में नज़र नहीं आता, लेकिन फिर भी जो जो चीज़ें हमें दिखाई दे रही हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सर्कुलर प्लेट की अगर हम बात करें तो जो नॉर्मल सीलिंग फ़ैन है उसकी जो सर्कुलर प्लेट है वो थोड़ी मोटी है, ये चीज़ बाहर से अलग ही दिखाई दे रही है। और वहीं अगर मैं भी एक B L D C fan की बात करूँ तो इसकी जो सर्कुलर प्लेट है वो नॉर्मल फ़ैन के मुकाबले थोड़ी सी पतली हो जाती है। ऊपर की तरफ अगर देखते हैं तो यहाँ पर एक कैपेसिटर आपको नज़र आता है। इस कैपेसिटर का काम ये होता है कि जब ये फ़ैन घूमता है तो उसको शुरू में एक पुश चाहिए होता है घूमने के लिए, उस पुश को ये कैपेसिटर फुलफिल करता है। इसके अंदर थोड़ा सा चार्ज होता है जो शुरू में हल्का सा पुश इस फ़ैन को दे देता है, उसके बाद ये घूमता रहता है। लेकिन एक B L D C fan में कैपेसिटर का कोई काम नहीं होता, इसको शुरू में किसी पुश की ज़रूरत नहीं होती, तो इसमें आपको कैपेसिटर देखने को नहीं मिलेगा। इंस्टेड इसमें आपको एक सर्किट टाइप का कुछ देखने को मिलेगा जो कि अच्छे से सील्ड पैक है। इसके अंदर एक पी सी बी सर्किट लगा हुआ है जिसके अंदर काफ़ी छोटे छोटे कंपोनेंट्स होते हैं, कैपेसिटर होता है, माइक्रो कंट्रोलर होता है। उसका काम ये होता है कि इस फैन को जो सप्लाई चाहिए होती है वो डायरेक्ट करंट की सप्लाई चाहिए होती है। हमारे घर पर जो सप्लाई आती है वो होती है ए सी सप्लाई, यानी कि ऑल्टरनेट करंट की सप्लाई, और सारे अप्लायंसेज उसी करंट के ऊपर चलने के लिए बने हैं। लेकिन ये B L D C fan है, इसको डी सी करंट चाहिए, तो जो हमारे घर पर सप्लाई आ रही है उसको ए सी से डी सी में कन्वर्ट करने का काम इस सर्किट का है। अगर अंदर से खोल कर देखते हैं तो सबसे पहले ये नॉर्मल फ़ैन आप अपने सामने देख सकते हैं। इसको खोलकर ऊपर वाला पार्ट अलग कर लिया है और नीचे बेस वाला पार्ट अलग कर लिया है। इसमें आप देख सकते हैं एक स्टेटर है जिसमें दो वाइंडिंग करी गई हैं। जो अंदर वाली वाइंडिंग है ये मेन वाइंडिंग इसको बोलते हैं और जो बाहर वाली है इसको ऑक्सिलरी वाइंडिंग बोलते हैं। ये वाइंडिंग या तो कॉपर वायर से आप कर सकते हैं या आप चाहें तो एल्यूमिनियम वायर से भी कर सकते हैं। एल्यूमिनियम वाली सस्ती पड़ती है लेकिन परफॉर्मेंस और लाइफ के हिसाब से कॉपर वाली ज़्यादा बढ़िया होती है। जब इस वाइंडिंग में करंट दिया जाता है तो यहाँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होता है और ये जो दूसरा पार्ट आप देख रहे हैं इसमें बेयरिंग लगी हुई है। ऐसी ही बेयरिंग इस वाले पार्ट के बैक साइड में भी है, तो मतलब टोटल दो बेयरिंग लगी हुई हैं। और इस पार्ट को यहाँ लगाते हैं और जब मैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होता है तो ये घूमता है। और ये जो अब आप देख रहे हैं ये है B L D C fan, ये भी हमने ओपन कर लिया है। इसकी मोटर आप देख सकते हैं मेरे हाथ के साइज़ के हिसाब से जितना एक ग्लास का मुंह होता है इतनी छोटी सी इसकी मोटर है। इसमें भी कॉपर वायर से ही वाइंडिंग की गई है लेकिन थोड़ा मोटा वायर इसमें यूज़ किया गया है और इस पार्ट को स्टेटर बोलते हैं। अगर रोटर वाले पार्ट की बात करूं तो ये इसका रोटर है और ये परमानेंट मैग्नेट से बना है।
इसके भी काम करने का तरीका सेम है। जब इस स्टेटर में करंट दिया जाता है तो यहाँ भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्लक्स जनरेट होता है और ये जो रोटर वाला पार्ट है ये परमानेंट मैग्नेट का उसके अराउंड होता है, तो ये घूमना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ ज़्यादा फ़ायदा ये होता है कि ये मैग्नेट्स स्टेटर के साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में नहीं है। जैसे नॉर्मल फ़ैन में हमने देखा था वहाँ पर बेयरिंग लगा हुआ था घुमाने के लिए, यहाँ ऐसा नहीं है, तो इससे हीटिंग वाला इशू काफ़ी कम हो जाता है। इसके अलावा यहाँ जो पी सी बी सर्किट आप देख रहे हैं ये फ़ैन के लिए नहीं है बल्कि एल ई डी बल्ब्स के लिए है, जो कि फ़ैन की स्पीड बताने का काम करते हैं, या फिर इनको नाइट लैम्प की तरह भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी छोटी मोटर है ये नॉर्मल फ़ैन के मुकाबले। अब एक बार दोनों फैंस को आप एक साथ देख लीजिए, डिफरेंस अच्छे से समझ में आ जाएगा आपको। इसके अलावा एक डिफरेंस जो आपको ऐसे नहीं पता चलेगा वो है इनका वेट। वेट की अगर मैं बात करूं तो जो B L D C fan है ये नॉर्मल फ़ैन के मुकाबले लगभग आधे वेट का है, तो मतलब इसको लगाने उतारने में ज़्यादा डिफ़िकल्टी नहीं होती। इन दोनों के रोटर्स को भी आप एक साथ देख लीजिए। B L D C rotor में परमानेंट मैग्नेट्स हैं, नॉर्मल फ़ैन में मैग्नेट्स नहीं है, लेकिन ये बेयरिंग लगा हुआ है जिससे ये घूमता है। और B L D C वाले बेस में एक सेंटर में ग्लास भी है जिससे एल ई डी बल्ब्स की रोशनी नीचे दिखाई देती है। फीचर्स की अगर मैं बात करूं तो जो नॉर्मल सीलिंग फ़ैन है इसमें फ़ैन के अलावा आपको और कुछ देखने को नहीं मिलता, सिर्फ हवा आपको लगेगी, इससे ज़्यादा आप कोई उम्मीद मत रखिए, क्योंकि ये एक इलेक्ट्रिक डिवाइस है, आपको इसको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस नहीं कह सकते। इसमें सारे इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस किए गए हैं और उससे ज़्यादा आप इसमें कुछ नहीं कर सकते। लेकिन वहीं अगर मैं B L D C fans की बात करूँ तो इनमें काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। सबसे पहले तो ये भी एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस है, लेकिन इसमें पी सी बी बोर्ड लगा के इसको इलेक्ट्रॉनिक गैजेट बना दिया गया है और इलेक्ट्रॉनिक गैजेट में आपको हेल्प ये मिल जाती है कि उसमें आप कुछ फीचर्स ऐड कर सकते हैं। जैसे कि इसमें हम देख सकते हैं कि यहाँ पर लैंप वाला फीचर एक हमें मिल जाता है, कुछ एल ई डी बल्ब्स इसमें लगा दिए जो अभी मैंने आपको खोल के दिखाया था, एल ई डी बल्ब्स इसमें लगा दिए एक सर्किट बोर्ड के ऊपर जिससे कि वो लैंप का काम करते हैं। इसमें स्पीड को कंट्रोल करने का ऑप्शन आपको मिल जाता है एक रिमोट की मदद से, और टाइमर लगा सकते हैं आप इसमें। मान लीजिए रात को आप सो रहे हैं तो काफ़ी बार ऐसा होता है कि जब हम सोते हैं उस टाइम पर गर्मी लगती है, लेकिन सुबह के तीन चार जब बज जाते हैं तब ठंड लगने लगती है, तो इसमें टाइमर ऑप्शन आप लगा दीजिए। मान लीजिए तीन चार घंटे के बाद अगर आप चाहते हैं बंद हो जाए तो टाइमर ऑप्शन लगाइए, फैन अपने आप बंद हो जाएगा। रिमोट से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर्स इसमें मिल जाते हैं और यही इन दोनों के फीचर्स के बीच में डिफरेंस है। काफ़ी सारे फीचर्स इसमें मिल जाते हैं B L D C में, लेकिन नॉर्मल में आपको नहीं मिलेंगे। इसके अलावा पावर कंजम्पशन की अगर बात करूं तो इसमें मैंने आपको दिखाया कि इतनी बड़ी मोटर लगी हुई है और ए सी मोटर है, इसके अंदर डी सी मोटर है। डी सी मोटर का फायदा यही होता है कि उसमें पावर कंजम्पशन काफ़ी कम होती है। तो नॉर्मल फैन जो आपका सत्तर से पचहत्तर what consume करता है, एक B L D C fan पच्चीस से तीस वाट पैंतीस what consume करता है। यानी कि अगर आप चाहें तो आप ऐसा फैन ढूंढ सकते हैं जो कि नॉर्मल फैन के मुकाबले लगभग एक तिहाई बिजली यूज़ करता है। तो मतलब नॉर्मल फैन अगर पचहत्तर वाट ले रहा है तो पच्चीस वाट का B L D C fan आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। दूसरा डिफरेंस दोनों के बीच में ये हो जाता है कि इसमें हीट होने लगती है क्योंकि इसके अंदर कॉइल लगी हुई है और स्टेटर और रोटर पार्ट दोनों बॉल बेयरिंग से कनेक्टेड है, तो कहीं ना कहीं वो एक ऐसा पार्ट है जो एक दूसरे के साथ फ्रिक्शन में आता है और वहाँ पर हीट पैदा होती है। लेकिन इसके साथ ऐसा कोई सिस्टम ही नहीं है। मैंने आपको खोल के दिखाया था, जो रोटर वाला पार्ट है उसमें परमानेंट मैग्नेट का यूज़ किया गया है और मैग्नेट वाला सीन जहाँ पर आ जाता है वहाँ पर कॉन्टैक्ट खत्म हो जाता है स्टेटर और रोटर के बीच आपस में, तो वहाँ पर हीट काफ़ी कम हो जाती है। इसके बाद प्राइस डिफरेंस की अगर मैं बात करूँ तो एक नॉर्मल सीलिंग फ़ैन अगर आप मार्केट में खरीदने जाएंगे तो आपको बारह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये तक का एक अच्छी कंपनी का नॉर्मल सीलिंग फ़ैन आपको मिल जाएगा। अगर आप थोड़ी ज़्यादा रिसर्च करेंगे और थोड़े लोकल ब्रांड की तरफ भी जाएंगे तो आपको हो सकता है हज़ार रुपये का एक सीलिंग फ़ैन भी ईजिली मिल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन वहीं अगर हम बी एल डी सी fans की बात करें तो लोकल ब्रांड जो होते हैं जिनका नाम इतना पॉपुलर नहीं है, हो सकता है उनके प्रोडक्ट भी ज़्यादा अच्छे ना हो, उनके बी एल डी सी fans आपको पच्चीस सौ छब्बीस सौ रुपये से कम से कम स्टार्ट होते हुए देखने को मिलेंगे। लेकिन अगर आप अच्छे ब्रांड के साथ जाना चाहते हैं तो तीन हज़ार पैंतीस सौ कम से कम प्राइस रेंज हो जाती है एक अच्छे ब्रांड के साथ जाने की। और वहीं फिर इनके डिज़ाइन के ऊपर बात आ जाती है, जितना ज़्यादा आप डिज़ाइन के ऊपर पैसा लगाएंगे आपको मैक्सिमम दस हज़ार बारह हज़ार तक का भी एक B L D C ceiling fan market में मिल जाएगा। जैसे ये आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त जो फ़ैन देख रहे हैं ये है ऑरपेट कंपनी का B L D C ceiling fan. इसके अंदर energy efficient B L D C motor का यूज़ हुआ है, डुअल कोटेड कॉपर वायर का यूज़ हुआ है डबल प्रोटेक्शन के लिए वोल्टेज फ्लक्चुएशन से, और हंड्रेड परसेंट कॉपर वायर से इसमें वाइंडिंग करी गई है। इस मॉडल का नाम है मनी सेवर प्लस और इसका प्राइस है four thousand eight hundred twenty five rupees. इस फ़ैन में आपको एल ई डी लाइट्स मिल जाएंगी। जब आप स्पीड बढ़ाते या घटाते हैं तो ये एल ई डी लाइट्स जो होती हैं ये भी कम ज़्यादा होती हैं, या फिर नाइट लैंप के तौर पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए एक रिमोट आपको मिलता है, ये I R type remote है, यानी कि इंफ्रारेड सेंसर इसमें यहाँ पर लगा हुआ है। इसका मतलब ये हो जाता है कि इस रिमोट को आपको फ़ैन के डायरेक्शन में पॉइंट करके ही इसको ऑपरेट करना पड़ेगा। इसमें पावर बटन आपको मिल जाता है, L E D on off button मिल जाता है, बूस्ट मोड मिल जाता है। मान लीजिए आप कहीं बाहर से आए हैं और आप चाहते हैं फ़ैन थोड़ी ज़्यादा स्पीड में चले तो आप बूस्ट मोड वाला बटन दबा दीजिए और फ़ैन की स्पीड थोड़ी सी बढ़ जाती है। बाकी इसके अलावा मल्टीपल स्पीड बटन्स आपको मिल जाते हैं इसमें one two three four five. Timer mode इसमें आपको मिल जाता है, स्लीप मोड इसमें आपको मिल जाता है, और इसमें एक छोटी सी कॉइन सेल बैटरी का यूज़ किया गया है जो कि यहाँ से अंदर लगाई जाती है। इसके अलावा अगर इस फ़ैन को आप बिना रिमोट के यूज़ करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं, सिर्फ स्विच की मदद से आप इस फ़ैन को ऑपरेट कर सकते हैं। अगर आप मोबाइल के थ्रू इसको ऑपरेट करना चाहते हैं तो एक ऐप आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी ऑरपेट की, और उसके बाद आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन कंडीशन एक है कि जिस भी स्मार्टफोन के थ्रू आप इसको ऑपरेट करेंगे वो I R blaster होना चाहिए। इसका मतलब उसमें छोटा सा I R sensor आपको दिख जाएगा, अपने फ़ोन में चेक कर लीजिएगा, अगर वो है तभी आप स्मार्टफोन की मदद से इसको यूज़ कर पाएंगे। बाकी इसके सर्किट की अगर मैं बात करूँ तो ये ईजिली रिमूवेबल सर्किट है। अगर कोई इशू होता है तो इस सर्किट को आप निकाल सकते हैं और इसको सही करवा सकते हैं। इसके अलावा इसमें Z Z type ball bearing का यूज़ हुआ है। Z Z type ball bearing का मतलब होता है कि उसमें बेयरिंग के दोनों तरफ मेटल की शीट का यूज़ कर दिया जाता है, जो कि उस बॉल बेयरिंग की क्वालिटी को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देता है।
इस फैन को आप रिमोट की मदद से ऑफ कर सकते हैं। उसके बाद मान लीजिए रिमोट आपके पास नहीं है तो सिर्फ स्विच की मदद से इसको दोबारा ऑन भी कर सकते हैं। ब्लेड्स की अगर मैं बात करूं तो इसकी ब्लेड्स काफ़ी ज़्यादा वाइड हैं, जिससे कि हायर एयर डिलीवरी मिल जाती है। पूरे फ़ैन के ऊपर एंटी बैक्टीरियल पेंट किया गया है। इन ब्लेड्स की मदद से जब ये फ़ैन चलता है तो तीन सौ अस्सी आर पी एम मैक्सिमम इसकी आर पी एम स्पीड होती है, जो कि बूस्ट मोड में आपको मिलेगी तीन सौ अस्सी की। अगर सी एम एम की अगर हम बात करें, जो कि एयर डिलीवरी देखने का एक तरीका होता है, तो ढाई सौ सी एम एम की इसमें एयर डिलीवरी रेट आपको देखने को मिल जाएगा बूस्ट मोड के ऊपर। साइलेंट ऑपरेशन इसमें मिलता है, यानी कि बिल्कुल भी आवाज़ ये पंखा नहीं करता है। अगर आपके एरिया में वोल्टेज थोड़ी कम हो जाती है तो सेम स्पीड आपको मिलेगी। मिनिमम एक सौ अस्सी वोल्ट तक भी अगर फ्लक्चुएट होती है वोल्टेज तो भी आपको सेम स्पीड मिलेगी, और हाई वोल्टेज दो सौ नब्बे वोल्ट तक भी सेम स्पीड आपको मिलेगी। इस B L D C fan का फ़ायदा ये हो जाता है कि अट्ठाईस वॉट का ये टोटल फ़ैन है। हमारे घर पर जो फ़ैन लगे होते हैं वो सत्तर से पचहत्तर वॉट के होते हैं, यानी कि इस फ़ैन को अगर आप इन्वर्टर पर चलाएंगे तो तीन गुना ज़्यादा ये दूसरे फ़ैन्स के मुकाबले उस इन्वर्टर पर चलेगा। इससे आपको साल में लगभग सत्रह सौ पचास रुपये की बचत होती है। अगर दोनों के प्रोज और कॉन्स की बात करूं तो नॉर्मल फ़ैन का एक ही प्रोज है, वो ये कि ये थोड़ा सस्ता आपको मिल जाता है। बाकी कॉन्स की लिस्ट इसकी काफ़ी लंबी है। सबसे पहले इसके अंदर हीट होती है, दूसरी बात इसके अंदर कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा फीचर्स आपको नहीं मिलते, और तीसरा कौन तो सबसे ही ज़्यादा खतरनाक है, इसकी पावर कंजम्पशन काफ़ी ज़्यादा हाई है। पिछहत्तर वाट, सत्तर से पिछहत्तर what consume करता है एक नॉर्मल सीलिंग फ़ैन। अगर आपके घर पर ऐसे चार नॉर्मल सीलिंग फ़ैन भी लगे हुए हैं तो लगभग ढाई सौ से तीन सौ what power consumption तो नॉर्मल सीलिंग फ़ैन ही कर लेते हैं। वहीं अगर B L D C ceiling fan की मैं बात करूं तो इसको बनाने का रीज़न यही था कि जो नुकसान हमें नॉर्मल सीलिंग फ़ैन में देखने को मिलता है वो सब इसमें ना हो। तो सबसे पहले इसकी पावर कंजम्पशन कम है क्योंकि इसके अंदर डी सी मोटर का यूज़ हुआ है, लगभग एक तिहाई पावर कंज्यूम करता है ये नॉर्मल फैन के मुकाबले। इसके बाद इसमें कोई हीट वाली प्रॉब्लम नहीं है, जैसे कि नॉर्मल फैन में हमने देखा था हीट वाली प्रॉब्लम इसमें नहीं होती। और तीसरे सबसे बढ़िया फीचर्स ये मिल जाते हैं कि इसमें काफ़ी सारे छोटे छोटे फीचर्स आप ऐड कर सकते हैं, जैसे कि स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं रिमोट की मदद से, टाइमर लगा सकते हैं, बूस्ट कर सकते हैं अगर आपको बूस्ट परफॉर्मेंस चाहिए फ़ैन की, थोड़ी फास्ट स्पीड चाहिए तो वो आप कर सकते हैं, एल ई डी लैंप्स लगा सकते हैं छोटे छोटे। तो ये काफ़ी सारे ऑप्शंस हमें एक B L D C fan में देखने को मिल जाते हैं। वहीं इसके अगर मैं कॉन्स की बात करूं तो इसका सबसे बड़ा कॉन यही है कि इसकी कॉस्ट थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है। एंड I am sure ये ऐसा नहीं है कि कंपनी ने फ़ैन बनाया है, फीचर्स ज़्यादा दे रहे हैं तो उन्होंने सोचा ज़्यादा कॉस्ट कर देते हैं। डेफिनेटली इसको बनाने में कॉस्ट थोड़ी ज़्यादा लगी होगी, इसलिए उन्होंने इसकी जो कॉस्ट है वही थोड़ी ज़्यादा रखी है, और हर कंपनी के साथ सेम वही सीन है। इसके अलावा इसका दूसरा एक कॉन हो जाता है जिसको आप कॉन नहीं कह सकते, लेकिन ये एक ऐसा पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। अभी ये फैंस मार्केट में नए आए हैं और जिन भी कंपनी के ये मिल रहे हैं मार्केट में, तो जैसा मैंने आपको बताया कि इसके अंदर कंपोनेंट्स काफ़ी बढ़िया लगे होते हैं, छोटी सी मोटर लगी हुई है, वाइंडिंग काफ़ी मोटे वायर से करी गई है, हीट की कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ये इतनी जल्दी ख़राब नहीं होंगे। लेकिन अगर कभी फ्यूचर में ख़राब होते हैं तो इनके जो पार्ट्स हैं वो कैसे अवेलेबल होंगे, सर्विस कैसी मिलेगी ब्रांड्स की, जिस भी ब्रांड का आपने फ़ैन लिया है, तो ये काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं जो ध्यान में रखने होते हैं आपको। इनको मैं कॉन्स नहीं कहूँगा, लेकिन आपको ध्यान में रखने हैं। तो दोस्तों ये थी छोटी सी video normal fan versus B L D C fan के ऊपर, एंड I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मैंने काफ़ी अच्छे से जानकारी डिटेल में देने की कोशिश करी है, एक एक चीज़ आपको दिखाने की कोशिश करी है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और आप चाहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ। और अगर आपको ऐसी वीडियोस देखना पसंद है इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस के ऊपर, सोलर प्रोडक्ट्स के ऊपर या फिर इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियोज़ बनाता रहता हूँ। Thank you for watching the video. Good bye.